Hey guys what's up welcome to my new vlog और गाइस अभी टाइम हो रहा है सुबह के 11:30 और आज मैंने व्लॉग इतना लेट क्यों स्टार्ट किया वो मैं आपको अभी थोड़ी देर बाद बताऊंगा कि इसलिए इतना लेट स्टार्ट किया। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि अभी मैं और अर्नव घर पे अकेले हैं। तो कुंडी वगैरह मार के बैठे हैं हम लोग दरवाजे पे, इस कमरे में बैठे हैं। और क्यों हम घर पे अकेले हैं वो अभी मैं आपको बताता हूँ। तो बात है सुबह नौ बजे के आसपास की, उस टाइम हम तो सो रहे थे क्योंकि हम थोड़ा लेट उठ रहे हैं दो चार दिन से, क्योंकि छुट्टियाँ चल रही है। तो जो हमारी सबसे बड़ी बुई है वो वैसे तो पुर्तगाल में रहती है, फ़ॉरेन में, और लेकिन उनकी फैमिली यहीं पे रहती है, कुरुक्षेत्र के पास पेहवा है वहाँ पर। तो उनके जो ससुर जी है उनको सात साल से लखुआ मारा हुआ था। वैसे मेरे को लखुए का इंग्लिश में तो नहीं पता क्या होता है। तो उनको सात साल से लखुआ मारा हुआ था और अभी फ़ोन आया कि वो एक्सपायर हो गए हैं और इसीलिए वहाँ पे सब गए हैं और बच्चों का तो वहाँ पे कुछ काम नहीं होता, इसलिए हम नहीं गए। और हाँ, जो मैंने कल व्लॉग बनाया था यानी मंडे को, वो अभी अपलोड ही नहीं हुआ है, तो आज वो लेट आएगा। अब तक बारह बजने वाले हैं, पंद्रह मिनट बाकी है, अब तक नहीं हुआ। गाइस अभी घर में रखी थी Maggie और हमें लग रही थी भूख, तो अभी हम बना रहे हैं Maggie. ये देखो, ये वाली है, दो पैकेट। तो सबसे पहले आपको पानी गर्म होने रख देना है और पानी इतना होना चाहिए जितनी आपकी Maggie हो, मतलब कम ज़्यादा आप रख सकते हो। अगर आपको पानी वाली ज़्यादा अच्छी लगती है तो आप पानी ज़्यादा डाल सकते हो, और अगर आपको कम पानी वाली अच्छी लगती है तो आप कम वाली बना सकते हो। और अब इसके अंदर डलेगा Maggie मसाला। और अब दूसरी वाली Maggie का भी मसाला डाल दिया। और हम पे अभी कोई सब्जी नहीं है, वैसे तो है लेकिन कोई घर में काटने वाला है ही नहीं सब्जी, तो इसलिए हम साबुत Maggie डाल देंगे, मतलब खाली Maggie. और अगर आपको लंबी पसंद है तो आप ऐसे डाल दो, वरना आप क्रैक कर करके डाल सकते हो। बस अब तो इसको चलाते रहो। तो अब टू मिनट्स नूडल बन गई है, जो कि कभी भी टू मिनट में तो नहीं बनती। अब दस मिनट के बाद ये बन चुकी है, तो चलो अब खाते हैं। तो Maggie खाने के बाद हमने देखा कि हमारे साइकिल की चैन उतर गई है, तो पहले चैन पे ऑयलिंग करेंगे, उसके बाद चढ़ाएंगे।
और अर्नव को साइकिल की चैन चढ़ानी आती है। तो अब साइकिल पे चैन चढ़ गई है। तो अभी वीडियो अपलोड हो गई है और अब जाके हुई है, अब चार बज गए हैं, अब हुई है वीडियो अपलोड और अभी माँ और भी आ गए हैं। और हमारे घर की दिवाली की सफ़ाई तो बहुत दिनों पहले ही हो गई थी, लेकिन मंदिर अभी बाकी था तो आज मम्मी कर रही है मंदिर को साफ़। आज Dhanteras है, कल छोटी दिवाली और उसके बाद फिर दिवाली है। तो चलो मैं आपको दिखाता हूँ मंदिर साफ़ हो रहा है। और आज Dhanteras है तो आप सबको हैप्पी Dhanteras. यहाँ पे हो रही है देखो मंदिर की सफ़ाई। और मम्मी ने यहाँ पे होई माता के यहाँ पे नए बच्चे डाले हैं, नए श्याऊ डाले हैं। और कल छोटी दिवाली है, इसलिए मम्मी हर जगह की चद्दर वगैरह चेंज कर रही है। देखो जैसे ड्राइंग रूम में ये वाली चद्दर बिछाई है और ये सोफों पे लगेगा।
तो ये देखो गाइस कुछ ऐसा हो गया है। ये ऐसे और ये ऐसे और ये यहाँ पे कुछ ऐसे है। अभी आधा ही हुआ है यहाँ। और यहाँ पे देखो अभिनव सफ़ाई करने लग गया है। और देखो मैं कहाँ से वीडियो बना रहा हूँ। जाली के यहाँ से। लेडीज़ चप्पल में। वो भाग गया। यहाँ पे सफ़ाई करने लग गया है। और यहाँ पे देखो, ये चीख हमने इसीलिए लगवाई थी क्योंकि ये देखो, ये सारा ख़राब हो गया था धूप की वजह से। और यहाँ पे देखो अभी ना फिर सफ़ाई करने लग गई है। यहाँ पे देख सकते हो, लेडीज़ चप्पल में।
अरे यार क्या? और ये हो गया पूरा ड्राइंग रूम सेट। देखो अच्छे से।
तो अभी टाइम हो रहा है शाम के साढ़े सात और मैंने शाम तक इतना व्लॉग क्यों नहीं बनाया? क्योंकि जो पिग्गी है उसने कल पप्पी दिए थे और हमें पता लगा अभी एक घंटे पहले कि उनमें से एक मर गया है तो हमने उसको दफनाया, नमक वगैरह डाला और कल दिखा दूँगा मैं आपको पप्पी कैसे है। और आज Dhanteras है तो इसलिए मम्मी ने हाँ सिक्स है। और आज Dhanteras है इसलिए मम्मी ने दिया जलाया है और अभी खाना खाएँगे हम और खाना खाने के बाद हम लोग Dhanteras के दिन झाड़ू लाते हैं तो झाड़ू लेके आएँगे। तो अभी खाना खा ली है और खाना तो अच्छा था, काफ़ी टेस्टी था। और जैसे हमने पिग्गी के लिए घर बनाया था और अगर मान लो आपकी भी कहीं स्ट्रीट में ऐसा कोई डॉग पप्पी देने वाला हो तो आप उसके लिए घर बना दिया करो। फिर उसके लिए सेफ़ भी हो जाएगा वो और उसको एक कंफर्टेबल प्लेस भी मिल जाएगी। और बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं, वो डॉग्स के पास जाके पटाखे फोड़ते हैं। और मैंने खुद देखा है कि एक बंदे ने डॉग की पूंछ पे मुर्गा छाप बाँध के उसको जला दिया था। तो ऐसा मत करो, आप पटाखे फोड़ो लेकिन ऐसे मत फोड़ो। हम भी फोड़ेंगे लेकिन ऐसे नहीं फोड़ेंगे। तो बस यही मैं आपसे कहना चाहता था। और अब तो बोर से हो गए हैं क्योंकि दिवाली की छुट्टी पड़ी है तो उसमें हमने जो पहला दिन था छुट्टी का, उसी में हमने अपना सारा होमवर्क कर लिया था। और अब इतने दिनों की छुट्टी है और हम पे कुछ काम नहीं है तो बोर से हो गए हैं। एक ही चीज़ कर कर के। तो अभी हम बाहर आ गए हैं और अब हम जाएँगे झाड़ू लेने। तो अभी हमने झाड़ू ले ली है और मैंने साथ में चिप्स भी ली है। और यहाँ पे घर आते ही मैंने देखा कि अर्नव और हमारे दोस्त गली में पटाखे फोड़ रहे।
तो अभी हम बाहर झाड़ू लेने गए थे, वहाँ से तो आ गए और हम साथ में लेके आए चिप्स।
और कौन सा है उसका नाम नहीं बताएँगे क्योंकि नो स्पॉन्सर।
तो बस गाइस इस व्लॉग को करता हूँ मैं एंड। मिलते हैं आपसे जल्द ही नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए गुड बाय। और हाँ, जो मैंने आपको इंस्ट्रक्शन दिए थे उसको फॉलो करना। अगर कोई पप्पी देने वाला हो डॉग तो उसके लिए घर बना देना और डॉग्स के पास पटाखे मत फोड़ना। और सबसे मेन चीज़, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे कर दो और इस व्लॉग को लाइक कर दो। Bye guys.